कंगारू ऑस्ट्रेलिया में पाया जाना वाला स्तनधारी प्राणी है। यह मार्सुपियल क्लास से संबंधित एनिमल है। मार्सुपियल एनिमल्स का ऐसा वर्ग जिनके पेट के निचले भाग में थैली होती है और जिसमें वे अपने बच्चों को लेकर घूमते हैं। कंगारू अपने किस्म के निराले प्राणी होते हैं। पेट की थैली में बच्चे को रखे हुए फुदक फुदक कर आगे बढ़ते हुए इन्हें देखना एक अद्भुत अनुभव होता है। इस वीडियो में हम इस विशेष जीव के बारे में रोचक तथ्य और जानकारियां शेयर कर रहे हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें and please press the bell icon ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलते रहें। कंगारू नाम की उत्पत्ति एक आदिवासी भाषा गुगु यमिहिर के एक शब्द गंगरू से हुई है, जिसे आदिवासी ईस्टर्न ग्रे कंगारू का वर्णन करने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। कंगारू शब्द का सबसे पहला उल्लेख 12 जुलाई 1770 में सर जोसेफ बैंक्स की डायरी में मिलता है। कैप्टन कुक ने 4 अगस्त 1770 में अपनी डायरी में इस जानवर का उल्लेख किया है। दोनों ने इसे कुकटाउन में पहली बार देखा था। लोगों में यह मिथक प्रचलित है कि अंग्रेजी भाषा में कंगारू शब्द का अर्थ है I don't know. Sir Joseph Banks और कैप्टन कुक ने जब पहली बार इस जानवर को देखा तो आदिवासियों से पूछा ये क्या है, और जवाब मिला कंगारू, जिसका अर्थ था I don't know. उन्हें लगा कंगारू उस जानवर का नाम है, पर बाद में यह ज्ञात हुआ कि गुगु यमिहिर भाषा का शब्द गंगरू वास्तव में कंगारू की एक प्रजाति से संबंधित है। दुनिया में कंगारू की 4 मुख्य प्रजातियां हैं: red kangaroo, eastern grey kangaroo, western grey kangaroo और एंटीलोपाइन कंगारू। कंगारू मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, लेकिन अन्य स्थान पर भी इनकी कुछ प्रजातियां देखने को मिलती हैं, जैसे पापुआ न्यू गिनी में। पापुआ न्यू गिनी में पाई जाने वाली कंगारू की प्रजाति ट्री कंगारू है। कंगारू दुनिया का एकमात्र विशाल जीव है जो कूदते हुए चलता है। वे लगभग 13 से 15 मील घंटे की गति से हॉप करते हैं। हालांकि खतरे की स्थिति में वे थोड़े समय के लिए लगभग 40 मील घंटे की गति से हॉपिंग करते हुए भाग सकते हैं। प्रजाति अनुसार कंगारू लगभग 5 से 6 फीट तक लंबे हो सकते हैं। इनका वजन 23 किलोग्राम से 55 किलोग्राम तक हो सकता है। कंगारू शाकाहारी जानवर हैं। कंगारुओं की सबसे बड़ी प्रजाति red kangaroo है और सबसे छोटी प्रजाति मस्की रैट कंगारू है। दुनिया के सबसे बड़े मर्सुपियल red kangaroo है। ये 2 मीटर ऊंचाई तक बढ़ सकते हैं। इनका वजन 200 किलोग्राम तक हो सकता है। इनकी छलांग लगाने की क्षमता 10 फीट तक है। इसके साथ ही ये 60 kph या 40 माइल पर आवर गति से 25 फीट दूर तक छलांग लगाने में सक्षम होते हैं। नर कंगारू मादा कंगारू से ऊंचे और भारी होते हैं। जंगल में कंगारू का जीवनकाल लगभग 6 साल होता है। चिड़ियाघर में रहते हुए पूरी देखरेख में ये 20 साल तक जीवित रह सकते हैं।
वयस्क नर कंगारुओं को बक, जैक और बूमर कहा जाता है। वयस्क मादा कंगारुओं को जिल, फ्लायर और डो कहा जाता है। कंगारुओं के बच्चे को जॉय के नाम से जाना जाता है। कंगारुओं के आगे के पैर छोटे, लेकिन पिछले पैर बड़े और मजबूत होते हैं। पूंछ और पिछले पैरों की मदद से वे कूद कूद कर आगे बढ़ते हैं। कंगारू अपनी लंबी और भारी पूंछ को पांचवें अंग के तौर पर इस्तेमाल करता है। उसकी लंबी और मजबूत पूंछ आमतौर पर छलांग लगाते समय संतुलन बनाए रखने में सहायक होती है। एक छलांग में कंगारू लगभग 16 फीट की दूरी तय कर सकता है। कंगारुओं के बारे में एक अजीब बात यह है कि वे जमीन पर चलते समय अपने पिछले पैरों को अलग अलग नहीं हिला सकते, लेकिन पानी में वे पिछले पैरों को अलग अलग हिला सकते हैं, जो उन्हें तैरने में मदद करता है। कंगारुओं को पानी का सेवन करने की आवश्यकता होती है, लेकिन वे पानी पिए बिना भी कई दिनों तक जीवित रह सकते हैं। कंगारुओं को अक्सर एक दूसरे से लड़कर ताकत का प्रदर्शन करते हुए देखा जा सकता है। मादा कंगारू ताकतवर नर कंगारू के साथ संभोग कर बच्चे पैदा करती है। कंगारू अपने सामने के पैरों से एक दूसरे को पकड़ते हैं और पिछले पैरों से किक मारते हैं। ऑस्ट्रेलिया में कंगारुओं की संख्या इंसानों की संख्या से अधिक है। वर्ष 2020 में जहां ऑस्ट्रेलिया की आबादी 25.88 मिलियन थे, वहीं कंगारू की आबादी 50 मिलियन थी।